हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका और आज आपके लिए लेकर आई हूँ ये एक खूबसूरत सा डिज़ाइन जिसको आप sweater में, cardigan में डालेंगे, ये बहुत ही प्यारा लगेगा। ये देखिए, ये बनाने में बहुत ही आसान है और इजीली बन जाता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चाहिए होंगे मल्टीपल ऑफ ट्वेल्व, मतलब बारह, चौबीस, इस तरीके से आप फंदे लेंगे, ठीक है। और ये आपका चौदह सिलाइयों में बनकर एक रिपीट तैयार होता है। तो यहाँ तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैंने मल्टीपल ऑफ ट्वेल्व मीन्स चौबीस फंदे ले लिए हैं। देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस और ये दो फंदे हमने एक्स्ट्रा लिए हैं एज के लिए। तो देखिए पैटर्न आपका राइट साइड से ही शुरू होगा। ये देखिए, तो सबसे पहली रो हम यहाँ पे बना रहे हैं। देखिए पहला फंदा एज वाला है तो इसको हम यहाँ पर स्लिप कर लेंगे। देखिए पहला फंदा हमने स्लिप किया है। फिर छह फंदे हम सीधे बनाएंगे। देखिए one, two, three, four, five, six. ये देखिए छह फंदे हमने यहाँ पे सीधे बुन लिए हैं। धागा अपनी तरफ लाएंगे। अब दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, वन, टू, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर यहाँ पे दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। देखिए वन, टू, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, वन, टू। तो ये देखिए पहला फंदा स्लिप करने के बाद में यहाँ से आपका रिपीट पैटर्न शुरू हुआ है। तो देखिए छह फंदे जिसमें हमने सीधे बनाए थे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, ये आपका इतना पैटर्न आपका रिपीट वाला है। तो फिर से देखिए एक और रिपीट, फिर से हम छह फंदे सीधे बुनेंगे, one, two, three, four, five, six. छह फंदे ये बुन लिए। आप फिर से दो फंदे उल्टे, वन, टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन, टू, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, अब धागा पीछे करके ये देखिए एज वाला फंदा है तो इसको हमें सीधा बुन देना है। ठीक है, तो पहली सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है सीधी तरफ से। रॉन्ग साइड में आपको देखिए क्या करना है, यहाँ पे जो फंदा आपको जैसा दिख रहा है वैसा ही बनाएंगे। तो देखिए पहला फंदा हमने स्लिप किया, धागा पीछे, देखिए दो फंदे हमें सीधे नज़र आ रहे हैं तो दो फंदे हम सीधे बुन देंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। अब छह फंदे हमें उल्टे नज़र आ रहे हैं तो इन छह को हम उल्टा बनाकर कंप्लीट कर देंगे। ये देखिए छह फंदे हमने ये उल्टे बुन लिए। फिर धागा पीछे, देखिए दो फंदे सीधे, वन टू, फिर देखिए दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, फिर यहाँ पे दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, फिर छह फंदे हम उल्टे बुनेंगे, one two three four five six, धागा पीछे, और ये वाला फंदा आखिरी एज वाला है, इसको हमें सीधा बुन देना है। ठीक है, तो दो सिलाइयाँ देखिए हमने बना ली हैं। Wrong right side row number three, देखिए रो नंबर थ्री बिल्कुल रो नंबर वन की तरह बनेगी। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर छह फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए one two three four five six, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, दोनों को उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, दोनों को सीधा बुनेंगे, अपनी तरफ धागा, दो फंदे उल्टे। ये देखिए आपका एक रिपीट खत्म हो गया है। फिर धागा पीछे करके छह फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए दो तीन चार पाँच छः, धागा अपनी तरफ, देखिए दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, और ये आखिरी में एज वाला फंदा हमें सीधा बुन देना है। ठीक है, row number four wrong side से देखिए पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए चेंज हो रहा है थोड़ा सा, पहले हमने यहाँ पे दो सीधे बुने थे रो नंबर टू में, अब हमें यहाँ पर देखिए, अब हमें यहाँ पर छह फंदे उल्टे बनाने हैं। देखिए पहला फंदा स्लिप किया, छह फंदे उल्टे बनेंगे, वन Two three four five six, छः फंदे देखिए हमने ये उल्टे बुन लिए हैं। ठीक है, आप धागा पीछे करेंगे, दो फंदे हमें सीधे बुनने हैं, वन टू, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे हमें सीधे बुनने हैं। तो ये देखिए रो फोर रॉन्ग साइड से देखिए हमने कैसे बनाई। पहला फंदा स्लिप किया, इसके बाद में दो चार छः, छः फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, छः फंदे, सॉरी देखिए रो नंबर फोर, देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे, यहाँ से आपका रिपीट पैटर्न शुरू होगा। तो आप देखिए इसको कैसे करना है, एक दो चार छः, छः फंदे हमने उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, ये आपका रिपीट पैटर्न था। अब अगेन देखिए हम फिर से नेक्स्ट रिपीट कर रहे हैं, फिर से देखिए फिर से बनाएंगे छः फंदे उल्टे, one two three four five six, देखिए छः फंदे हमने ये उल्टे बुन लिए, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पर हमें दो फंदे सीधे बुन देने हैं, धागा अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुन देंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुन देंगे और आखिरी में जो एज वाला फंदा है इसे भी हम सीधा बुन देंगे। तो इस तरीके से हमने अपनी चार सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली हैं। देखिए row number five right side से, तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे एज वाला, इसके बाद में दो फंदे हमें उल्टे बुन देने हैं, वन टू, देखिए दो फंदे उल्टे बुन लिए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे हमें सीधे बुनने हैं, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे। अब यहाँ पे हम छह फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए one two three four five six, ये देखिए तो हमने अभी यहाँ पे एक रिपीट अपना कंप्लीट कर लिया है। देखिए पहला फंदा स्लिप किया, अब दो फंदे उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे और छह फंदे हमने सीधे बुन लिए, तो ये एक रिपीट हो गया है। नेक्स्ट रिपीट, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे किया, दो फंदे अब यहाँ पे हम छह फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए एक मैंने बुन लिया है, दो तीन चार पाँच छः, ये देखिए छह फंदे सीधे बुन लिए। अब ये एच वाला फंदा है, इसे हमें सीधा बुन देना है, ठीक। ये देखिए तो रो फाइव हमने कंप्लीट कर ली है। Row number six, row number six में जो फंदा आपको जैसा दिख रहा है वैसा ही बनाना है। तो देखिए रो नंबर सिक्स, पहला फंदा स्लिप किया, अब यहाँ पे छह फंदे उल्टे दिख रहे हैं, छह के उल्टे बना देंगे, one two three four five six, six देखिए हो गए, धागा पीछे, दो फंदे उल्टे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा पीछे, दो फंदे उल्टे। तो ये देखिए आपका एक रिपीट बन गया है। पहला फंदा स्लिप किया, छह फंदे उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे। नेक्स्ट रिपीट देखिए रो नंबर सिक्स में ही छह फंदे उल्टे, दो तीन चार पाँच छः, ये देखिए छह फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे हमें सीधा बुन देना है, धागा अपनी तरफ, फिर से छह फंदे हम उल्टे बुन देंगे, दो तीन, सॉरी देखिए नेक्स्ट रिपीट में हमने छह फंदे उल्टे बुने, तीन तीन छः उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे और दो सीधे, एक दो, और एच वाला आखिरी फंदा इसे हम सीधा ही बनाकर कंप्लीट कर देंगे। तो इस तरीके से हमने छह सलाइयाँ बनाकर कंप्लीट कर ली हैं। रो नंबर सेवन देखिए, पहला फंदा हम यहाँ पर स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है उसको ध्यान से देखेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। देखिए धागा उल्टा हो गया है। आप देखिए ये आपको छह फंदे दिख रहे हैं, one two three four five six, ठीक है। तो ये देखिए जो छह सीधे फंदे दिख रहे हैं, इनमें से हम लास्ट के तीन फंदों में पीछे से देखिए निडल डालेंगे ऐसे, ठीक है, इस तरीके से निडल डालेंगे और इसको ऐसे दबाते हुए देखिए, ये देखिए ये जो तीन फंदे हैं इनको हम इस सिलाई में ऐसे ले लेंगे। फिर वापस से हम इन तीनों फंदों को ऐसे चढ़ा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हो गया हमारा। अब फिर से इन छह फंदों को हम सीधा बुन देंगे, वन टू three four five six. ये देखिए, तो ये अभी तक हमने एक रिपीट बना लिया है अपना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगेन दो फंदे हमने उल्टे बुने, नेक्स्ट रिपीट दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा आगे लाइए, दो फंदे उल्टे बुन देंगे, धागा पीछे कर देंगे। अब फिर से देखिए हमें अगेन अपना एक रिपीट पैटर्न शुरू करना है। तो लास्ट में देखिए एज वाला फंदा छोड़ देंगे, एक दो तीन, इन तीन फंदों में पीछे से निडल डालेंगे इस तरीके से। देखिए पीछे से निडल डाला और इस तरीके से इसको प्रेस किया और बाकी के ये तीन फंदे हम ऐसे चढ़ा लेंगे। देखिए इस तरीके से आपका बना, एक दो तीन। अब इन ये एज वाला मिला के सात फंदे हैं, तो इन सातों को हम सीधा बुन देंगे। One two three four five six और ये लास्ट में सेवन। ठीक, तो ये देखिए रो नंबर सेवन हमारी कंप्लीट हो गई है। देखिए रो नंबर एट, पहला फंदा स्लिप किया, छः फंदे यहाँ पे उल्टे हैं, one two three four five और सिक्स। देखिए छः फंदे हमने उल्टे बुने थे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, सीधा बुन देंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ये देखिए फिर धागा अपनी तरफ, फिर छह फंदे उल्टे हैं, one two three four five six. ये देखिए ये बुन लिया, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर दो फंदे सीधे और ये एज वाला लास्ट का फंदा भी सीधा बना देंगे। देखिए रो नंबर नाइन हम बनाएंगे। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। ये देखिए पहला फंदा स्लिप किया, अब दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू।
धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुने, वन टू, धागा पीछे करेंगे। अब ये जो छः फंदे हैं देखिए इन्हें हमें सीधा बुनना है। तो देखिए one two three four five six, ये देखिए आपका एक रिपीट यहाँ पे ख़त्म हुआ है। पहला फंदा स्लिप किया, दो फिर उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, छः सीधे। ठीक है, अगेन फिर से रिपीट करेंगे। देखिए दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुने, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे करके छह फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए one two three four five six, और लास्ट में ये एज वाला फंदा है, इसे भी हमें सीधा बुन देना है। देखिए row number ten wrong side, पहला फंदा हमने स्लिप किया, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ, और अब हम यहाँ पे छह फंदे हमें उल्टे बुनना है। देखिए one two three four five और ये सिक्स। ठीक है, ये आपका एक रिपीट हो गया। देखिए यहाँ पे दो फंदे हमने सीधे बुने, पहला फंदा स्लिप किया, दो फंदे सीधे बुने, दो उल्टे, दो सीधे और छह उल्टे। आप देखिए नेक्स्ट रिपीट, दो फंदे सीधे बुने, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुन देने हैं, धागा अपनी तरफ। अब यहाँ पे देखिए छह फंदे हमें उल्टे बुनने, one two three four five six, और ये एज वाला फंदा है, इसे हमें सीधा बुन देना है। ये देखिए row number eleven right side से पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। अब छह फंदे हमें सीधा बुनना है, one two three four five six, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, ये देखिए धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुन देंगे। ये आपका एक रिपीट बना हुआ है। देखिए पहला फंदा स्लिप किया, छह सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे। अब फिर से हमें यहाँ पर छह फंदे सीधे बनाने हैं। One two three four five six, छह फंदे सीधे, धागा आगे, दो फंदे अब हमने उल्टे बुन लिए, धागा पीछे करेंगे, फिर दो फंदे सीधे बुन देंगे, धागा अपनी तरफ लाकर देखिए दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को हम उल्टा बना देंगे, धागा पीछे और लास्ट का फंदा हम सीधा बनाकर कंप्लीट कर देंगे। Row number twelve, row number twelve हमें वैसे ही बनानी है जैसा जो फंदा आपको दिख रहा है। तो देखिए पहला फंदा स्लिप किया, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, सीधा बुना, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। अब छह फंदे हम उल्टे बुनेंगे, one two three four five और ये सिक्स, धागा पीछे करेंगे। एक रिपीट पैटर्न बन गया है। और नेक्स्ट देखिए दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधा बुना, धागा अपनी तरफ। अब एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः फंदे हमने उल्टे बना लिए, धागा पीछे करेंगे और लास्ट का फंदा हम सीधा बना देंगे। तो रो नंबर थर्टीन देखिए कैसे बनाना है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, ठीक है। अब आपके जो ये सीधे फंदे छः आपको दिख रहे हैं, one two three four five six, पीछे से निडल डालेंगे लास्ट के तीन फंदों में इस तरीके से देखिए, और इसको पुल कर लेंगे और यहाँ से हम ये फंदे ऐसे चढ़ा लेंगे सावधानी से। और इसके बाद में ये देखिए अब इन छह फंदों को हमें सीधा बना देना है। One two three four five six, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। ये देखिए तो ये देखिए हमने एक रिपीट बनाकर कंप्लीट किया है। देखिए पहला फंदा स्लिप किया था, इसके बाद में इनको हमने क्रॉस कराया था, ठीक है। ये देखिए धागा पीछे करेंगे, फिर से देखिए क्रॉस करना है। तो देखिए फिर से छः फंदे लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। तो देखिए कैसे करेंगे, लास्ट के तीन फंदों में निडल को इस तरीके से डाला, इसको ऐसे धक्का देके निकाल दिया। ये देखिए एक दो तीन, एक दो तीन। ये देखिए इन छह फंदों को जिनका हमने अभी क्रॉस किया है इन्हें हमें सीधा बनाना है। One two three four five six. ये देखिए अब जो फंदा हमें यहाँ पे देख जैसा दिख रहा है, देखिए दो फंदे उल्टे दिखे, उल्टा बुन दिया, धागा पीछे किया, दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, सीधा बुन दिया, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे दिखे, उल्टा बना दिया, धागा पीछे करेंगे और एज वाला फंदा हम सीधा बना देंगे। तो ये देखिए रो नंबर थर्टीन हमारी कंप्लीट हो गई है। रो नंबर फोर्टीन जो फंदा आपको जैसा दिख रहा है उसको वैसे ही बना देना है। तो देखिए पहला फंदा स्लिप करा, दो फंदे उल्टे दिखे, उल्टा बना दिया, धागा आगे लाए, दो फंदा, देखिए रो नंबर फोर्टीन पहला फंदा स्लिप किया, दो सीधे दिख रहे हैं, सीधा बुना, दो उल्टे उल्टा बुना, अगेन दो सीधे, धागा अपनी तरफ, छह फंदे उल्टे, one two three four five six, धागा पीछे करेंगे। ये देखिए आपका एक रिपीट खत्म हो गया। नेक्स्ट रिपीट, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, और यहाँ पर हम छह फंदे उल्टे बुनेंगे। One two three four five six and ये देखिए हो गया, हमने सिक्स बना लिए और धागा पीछे करके ये एज वाला फंदा हम सीधा बना देंगे। तो फ्रेंड्स ये आपका एक रिपीट पैटर्न बना है। तो फ्रेंड्स देखिए ये आपका एक रिपीट बन गया है और इसी को अगर हम बार बार रिपीट करते बनाएंगे तो ये देखिए कुछ इस तरीके से बनकर नज़र आएगा। ये देखिए आप इसको ऑल ओवर sweater में डालेंगे बहुत ही प्यारा लगेगा। आप इसमें ladies cardigan भी बनाएंगे वो भी उस पैटर्न में बहुत ही खूबसूरत लगेगा। ये देखिए और काफ़ी स्ट्रेची भी है, ये देखिए। तो अगर फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा जिससे आपको आने वाले समय में वीडियोस के नए नोटिफिकेशंस मिल सकें। Thank you.